जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों mathematics की अगर बात करें तो संपूर्ण Fourier series को आज के इस क्लास में हमने कंप्लीट किया है। कोई दूसरा पार्ट टू पार्ट थ्री देखने की आपको ज़रूरत नहीं है, है ना, ना ही कोई और क्लास में दूंगा। संपूर्ण आज इस Fourier series को हमने इस वीडियो में कंप्लीट कर दिया है। साथ ही हम आपको बताएं bsc b.tech है ना, b.tech में किसी भी इंजीनियरिंग में किसी भी ब्रांच के आप स्टूडेंट हो, बीई में किसी भी ब्रांच के छात्र हो, गेट में पीएसयू कर रहे हो, है ना, अगर आपके syllabus में ये है Fourier series तो आप अपना syllabus मैच कर लेना, देख लेना। यहाँ जितनी चीज़ें लिखी हैं केवल आपके इन्हीं कोर्सेज को ध्यान में रख करके प्रॉपर इस क्लास को हमने बनाया है और सब कुछ हमने कंप्लीट कर दिया है। कोई दूसरी वीडियो आपको देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। इसी वजह से इस वीडियो का जो टाइटल है यहाँ पे हमने लिखा था कंप्लीट का बाप, ठीक बात। पूरी यूट्यूब पर सबसे दमदार और असरदार जो कंटेंट मैं देने का दावा करता हूँ उसी के क्रम में आज की ये क्लास है Fourier series की, ठीक है। और भी हमने बहुत सारी क्लासेस आपको उपलब्ध कराई हैं, जैसे मैक्सिमा मिनिमा हुआ, लैग्रेंज मल्टीप्लायर मेथड हुआ, लाप्लास ट्रांसफॉर्मेशन हुआ, प्लेलिस्ट बनी है, जा करके तुरंत देख लें। अब समझो केवल Fourier series फोकस कर लो, हैंड रिटन नोट्स के साथ जो चीज़ें हैं आराम से बढ़िया लिखते हुए चलो, नोट्स बनाओ खुद के, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे बिल्कुल फोकस के साथ Fourier series में मैं आपको बताऊं तो दो जो सीरीज़ हैं वो यूज़ होती हैं, एक है कॉस सीरीज़, एक है साइन सीरीज़, ठीक है। और जब मैं ऑड इवन किसी की भी बात करूंगा तो फिर वो आगे बताऊंगा। बिल्कुल जीरो लेवल से हम चल रहे हैं, समझते हुए चलो। सबसे पहले किन किन की बात होती है तो सर कॉस सीरीज़ की बात होती है और साइन सीरीज़ की बात होती है। बताओ इतनी बात समझ में आई कि नहीं, है ना। अगर आपको आता भी नहीं होगा ना तब भी मैं आपके माइंड में सेट कर दूंगा, ठीक। आपको चाहे जितनी हार्ड मैथ लगती हो लेकिन आपके माइंड में चीज़ें सेट कर दूंगा मेरे भाई। देखो यहाँ पे अब भाई व्हाट इज सीरीज, है ना, सीरीज है क्या, हिंदी वाले बच्चे परेशान नहीं होना। सीरीज है क्या, देखो भाई F x equal, F x equal क्या लिखा है, ए नॉट बाई टू, ठीक है, A naught by two plus A one cos x plus A two cos two x plus dot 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 A N cos n x, ठीक है बात। इसी को तो मैं बोल रहा था कॉस सीरीज, क्या बोल रहा था इसी को, कॉस सीरीज में इसी को बोल रहा था। अब यहाँ पे देखो ये पूरी है पर, है ना, इसके आगे क्या है भाई, डॉट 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 यहाँ पे भी निकल गया, फिर है plus B N sine x plus B two sine two x plus dot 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 फिर B N sine n x है यहाँ पे। तो ये पूरी है ना, आप ऐसा नहीं समझेंगे केवल कि ये अलग है ये अलग है, नहीं नहीं, ये दोनों ही क्या है एफ एक्स के इक्वल है और इन दोनों को ही मिला करके क्या कहते हैं हम, इन दोनों को ही कहते हैं हम Fourier series कहते हैं। क्या कहते हैं भाई, Fourier series कहते हैं। बिल्कुल अभी केवल आपने सीरीज देखी है, इन, इन पे बेस्ड हम न्यूमेरिकल भी करेंगे, ठीक है, काफ़ी अच्छे और बेहतरीन अंदाज में हम चीज़ें समझेंगे, बिल्कुल परेशान ना हो। पर दो से तीन टर्म जो है आप यहाँ पे समझ लो। देखो पहले इस जो सीरीज़ को हमने लिखा है इसी ऊपर वाली सीरीज़ को थोड़ा सा हमने क्या किया है, शॉर्ट में लिख दिया है। कैसे, देखो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ए नॉट बाई टू, हमने यहाँ पे लिख लिया ए नॉट बाई टू, कोई गलत बात नहीं बात ना। अब देखो ये जो कॉस सीरीज पूरी लिखी है हमने इसको इस तरह से लिख दिया है ना, इसको इस तरह से लिख लिया। ये जो साइन सीरीज लिखी है इसको हमने इस तरह से लिख दिया, एन इक्वल वन जो इन्फाइनाइट तक अगर एन जाए तो फिर क्या है A N cos n x हो जाएगा और इस तरह से B n sine n x हो जाएगा, है ना। इन्फाइनाइट क्या है, एन की वैल्यू की बात मैं यहाँ पे कर रहा हूँ वन टू थ्री से लेके इन्फाइनाइट तक जाने की, ठीक है बात, बहुत बढ़िया। आपको उम्मीद है कि ये बात समझ में आ गई होगी। अगर ये लाइन समझ में नहीं आई है तो कोई बात नहीं, आप इसे भूल जाओ, ठीक है, कोई बात नहीं, आप इसे भूल जाओ, बस इस बात को आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अब आप कह रहे होंगे सर ये जो टर्म आपने बताए हैं, ए नॉट बताया है, है ना, ए वन बताया है, ए टू बताया है, ए एन बताया है, और देखें बाद में तो बी वन we to या फिर बी एन की बात करें तो ये कहाँ से आएंगे। देखो ये कहाँ से आएंगे, देखो आपको बताता हूँ ये कहाँ से आएंगे। देखो यहाँ ए नॉट जो है वो आएगा यहाँ से वन अपॉन पाई, ठीक है, और क्या है इंटीग्रेशन ऑफ जीरो से टू पाई तक इंटीग्रेशन होगा और एफ एक्स डी एक्स, ठीक है। यहाँ से आपका क्या आएगा, ए नॉट आएगा। बिल्कुल परेशान ना हो, लिखते हुए चलो बस अभी, है ना, बिल्कुल परेशान ना हो, अभी केवल लिखते हुए चलो, हम आपको लास्ट में बता देंगे कि ये कैसे आएगा। देखो भाई मैं आपको बताऊँ ना, ये लॉन्ग में आएगा सीधा क्वेश्चन, ठीक है, ये सीधा लॉन्ग में आएगा और हर बार आता है, अच्छे से समझ लो एक बार। देखो भाई ए एन हम कैसे निकालेंगे, वन अपॉन पाई और क्या है भाई ये जी जीरो टू टू पाई है और f x cos n x d x हो जाएगा, ठीक है। चलो ए एन आपको समझ आ गई बात। अब यहाँ पे इसी तरह से क्या है, इसी तरह से हम देखेंगे वी एन, तो वी एन क्या है वन अपॉन पाई है, है ना, जीरो टू टू पाई है, साथ ही में f x sine n x d x है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया और एक बहुत बेहतरीन, आपने उम्मीद है ए नॉट है ना, ए एन और वी एन को समझ लिया होगा। चलिए अब हम बात करते हैं आगे, और आगे जो है कुछ यूजफुल जो इंटीग्रल इंटीग्रल्स हैं उनके बारे में हम आपको थोड़ा सा बता दें जो हमारी fourier series में यूज़ होने वाले हैं, इस वजह से हम ये आपको बता रहे हैं। देखो भाई पहला जो है zero to two pi sine n x d x, अगर ये लिमिट है और sine n x d x term है तो डायरेक्ट इसको हम जीरो के इक्वल लिख सकते हैं, क्योंकि इससे हम अगर सॉल्व करेंगे तो हमारा जीरो आता है। कितना आता है भाई, जीरो आता है। ठीक इसी तरह से दूसरा आप देखेंगे zero to two pi cos n x d x, ये भी जीरो आता है, है ना। Zero to two pi sine square n x d x की बात करें तो ये पाई आता है। इसी तरह से zero to two pi cos cos square n x d x की बात करें तो ये भी पाई आता है। तो आप जितने भी हैं आप सारे के सारे लिख लो, है ना, टाइम थोड़ा ज़्यादा लग जाएगा इस वीडियो में, है ना, बताने में, इस वजह से मैं क्या है ये चीज़ नहीं बता रहा हूँ, आप आराम से देख लो, है ना, देखना ही तो है। Zero to two pi sine n x sine m x d x, इसी तरह से सेम ये है और बाकी आप देख लें। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट, सीधा क्वेश्चन पे आते हैं, टाइम को बिना वेस्ट किए हुए सीधा क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रहेगा, आप समझो बात से बात को। देखो फाइंड द fourier series, आपको क्या करना है भाई, fourier series को फाइंड करना है रिप्रेजेंटिंग क्या रिप्रेजेंट करना है, एफ एक्स इक्वल जो है वो एक्स के इक्वल है, और यहाँ से जो आपकी लिमिट चलेगी एक्स की वो कितनी चलेगी, जीरो टू टू पाई चलेगी। कितनी चलेगी भाई, जीरो टू टू पाई चलेगी, है ना। किसकी लिमिट है, तो आप कहेंगे सर एक्स की है, है ना। किसकी है, तो आप कहेंगे सर एक्स की हो जाएगी। And sketch it graph from x equal minus four pi to x equal four pi, ठीक है, ये अलग बात हो गई, पहले आप इसे समझेंगे, इसके बाद जो है चीज़ें हम करेंगे। चलो अब देखेंगे हम यहाँ पे सॉल्यूशन इसका। अब सॉल्यूशन के लिए हमने सबसे पहले जो आपको सीरीज़ बताई थी वो जल्दी से सीरीज़ लिख दो। हमने क्या बताई थी, क्या सीरीज़ ये बताई थी, है ना, क्या सीरीज़ ये जो बॉक्स में है क्या ये बताई थी, ए नॉट बाई टू, है ना, A one cos x plus A two cos two x plus B one sine x sine x plus B two sine two x, आगे आगे डॉट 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 जाएगा तो क्या जाएगा भाई, B N sine n x. इसी तरह से यहाँ पे भी कॉस वाला क्या आएगा टर्म बताओ, A N cos n x. अब आपने एक चीज़ नोटिस करी यहाँ पे, आपने यहाँ पे एक चीज़ नोटिस करी कि देखो भाई जो कॉस टर्म है, कॉस टर्म कॉस साइन जो जब भी यूज़ यहाँ पे हो रहा है तो इसके साथ हमारा कौन सा टर्म है, तो आप कहेंगे sir A N constant value है। और अगर हम बात करेंगे वी वन की, बी वन या बी टू की, तो ये जो कंपोनेंट है वो किसके साथ यूज़ हो रहे हैं, तो आप कहेंगे सर ये सारे कंपोनेंट साइन के साथ यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। चलो इतनी बात आपको समझ में आ गई, आगे भी पढ़ेंगे, समझेंगे, सब समझेंगे, है ना, जितने भी इसके टाइप आ सकते हैं एग्जाम में सारा कुछ कवर करेंगे आप, बस देखते चलो, है ना, बिना स्किप किए हुए। देखो भाई ए नॉट की अगर बात करें तो हम कैसे निकालेंगे, अभी हमने आपको बताया था one upon two pi zero to two pi f x d x, यहाँ से हम क्या करेंगे ए ए नॉट फाइंड कर लेंगे, या फिर ए जीरो की मैं बात करूँ तो ये फाइंड जो है हम यहाँ से कर लेंगे। बहुत बढ़िया। अब देखो यहाँ पे जो एफ एक्स की वैल्यू है वो हमें हमारे सवाल में दी थी, कितनी दी थी भाई, तो आप कहेंगे सर एफ एक्स की जो वैल्यू है वो एक्स दी थी, ठीक है। तो हम ए नॉट यहाँ पे जब हम फाइंड कर रहे हैं तो one upon pi zero to two pi और ये एफ एक्स लिखा ना, इसकी जगह पे मैंने कितना शिफ्ट किया, तो आप कहेंगे सर एक्स शिफ्ट कर दिया, ठीक है। कितना शिफ्ट किया, देखो भाई एक्स किया ना, एक्स डी एक्स, और इसके बाद जो है आपके सामने जो चीज़ें हैं वो डायरेक्टली लिखनी है, और लिखने के बाद ये इस तरह से आएगा, और एक्स का अगर मैं इंटीग्रेशन करूँ तो एक्स स्क्वायर बाई टू होगा, है ना, और लिमिट जीरो टू टू पाई तो टू पाई जीरो ऐसे लिख दिए। और अगर बात करें लिमिट पुट करने की, है ना, तो ये जो पाई बाई टू है ना, इस पाई यहाँ पे और ये टू यहाँ पे नीचे, ऊपर वन, और एक्स स्क्वायर की जगह पे अगर हम शिफ्ट करें तो ये हो जाएगा, है कि है कि नहीं, बताओ बताओ भाई सही है कि नहीं। तो इस तरह से ये वैल्यू हमारी आएगी, और ये जब वैल्यू हमारी आ जाएगी तो ये सब जो है वो हम क्या करेंगे, फोर पाई स्क्वायर में कन्वर्ट हो जाएगा। कितना हो जाएगा भाई, फोर पाई स्क्वायर, और नीचे कितना है तो आप कहेंगे सर टू पाई है, है ना, कितना है टू पाई है। ये कट करेंगे तो टू से जाएगा, ये कटेंगे तो एक पाई कट जाएगी, तो इस तरह से जो वैल्यू है हमारी वो कितने आएगी, तो आप कहेंगे सर टू पाई आ जाएगी। देखो भाई यहाँ पे, यहाँ पे देखो हमने क्या लिखी है, टू पाई लिखी है ना, समझ के बात की नहीं। इसी तरह से हम ए एन फाइंड करेंगे, ए एन अगर फाइंड करें तो ए एन के लिए हमने डायरेक्ट आपको बताया था zero to two one upon pi zero to two pi f x cos n x d x, है ना, यही तो बताया था। बताओ भाई, यही बताया था कि नहीं बताया था? एफ एक्स जो लिखा है, एफ एक्स की जगह पे हम सिंपल एक्स लिखेंगे और टर्म कुछ इस तरह से आपके सामने बन के आने वाला है, है ना, इस तरह से टर्म जो है बन के आपके सामने आ जाएगा। चलिए अब यहाँ पे हम देखते हैं, ये दो फंक्शन आपको दिख रहे होंगे एक्स और कॉस एन एक्स, दिख रहे हैं कि नहीं? तो इसका क्या होगा, डिफ्रेंशिएशन हो जाएगा। बताओ हो जाएगा कि नहीं? सॉरी इंटीग्रेशन इसका हो जाएगा, माफ करना, इंटीग्रेशन यहाँ पे हो जाएगा, इंटीग्रेशन नहीं करना है हमें, डिफरेंशिएशन नहीं करना है। अब इंटीग्रेशन होगा तो कैसे होगा, किसको फर्स्ट मानेंगे, क्या एक्स को इसको फर्स्ट मानेंगे या इसको फर्स्ट मानेंगे, है ना, फर्स्ट सेकंड से होगा ना ये। बताओ जल्दी, मैंने आपको एक बात पहले बताई हुई है, आईलेट के अकॉर्डिंग ये होता है। किसके अकॉर्डिंग होता है? तो आप कहेंगे सर आईलेट के अकॉर्डिंग होता है। आई मीन्स क्या होता है भाई, जितने भी इनवर्स वाले फंक्शन होते हैं, आईलेट मीन्स इनवर्स वाले जितने भी फंक्शन होते हैं, या एल की बात करूँ तो लॉगरिथम वाले जितने भी फंक्शन होते हैं उनके ए की बात करें तो एल्जेब्रिक, है ना, क्या भाई एल्जेब्रिक की यहाँ पे बात आ जाती है। टी की बात करें तो ट्रिग्नोमेट्रिकल, क्या है भाई, ट्रिग्नोमेट्रिकल की यहाँ पे बात आती है। ई की बात करें तो एक्सपोनेंशियल फंक्शन ई एक्स की बात आती है। देखो एक्स कॉस एन एक्स यहाँ पे अलग लिखा था तो एक्स क्या है भाई टर्म एक्स है, तो आप कहेंगे सर एक्स तो एल्जेब्रिक हो जाएगा, तो भाई एल्जेब्रिक पहले है, ट्रिग्नोमेट्रिकल बाद में है, इसलिए एल्जेब्रिक को फर्स्ट मानेंगे और ट्रिग्नोमेट्रिकल को सेकंड मानेंगे। देखो यहाँ पे क्या है भाई, एक्स यहाँ पे लिखा है, एक्स को क्या मानेंगे हम, फर्स्ट मानेंगे। Cos S N x, S cos n x को हम क्या मानेंगे, तो आप कहेंगे सर सेकंड टर्म मानेंगे। इस वजह से फर्स्ट सेकंड के अकॉर्डिंग हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो कुछ इस रूप में आएगा, और आप अगर इसको आगे सॉल्व करेंगे लिमिट रखने के बाद तो इस तरह से ये जीरो आ जाएगा। क्या आ जाएगा भाई, जीरो आ जाएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन, करके देख लेना आपका हो जाएगा, ठीक है, करके देख लेना हो जाएगा, अगर नहीं होगा तो बताना मुझे। ठीक इसी तरह से अगर मैं बी एन की बात करूँ तो बी एन जो टर्म मैंने बताया था one upon pi zero to two pi f x sine n x d x, ठीक है, इस तरह से आएगा कि नहीं आएगा बताओ। और एफ एक्स की जगह फिर से वैल्यू करेंगे शिफ्ट तो एक्स आएगी और साइन एन एक्स, ठीक है। इसी तरह से एक्स को फिर से हम क्या मानेंगे, फर्स्ट मानेंगे, साइन एन एक्स को हम सेकंड मानेंगे और फर्स्ट सेकंड के अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग क्या है इसका इंटीग्रेशन करेंगे। जब इसको सॉल्व करेंगे लिमिट रखने के बाद तो answer minus two upon n आएगा। कितना आएगा, माइनस टू अपॉन एन आएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन। और लास्ट में अगर इसको हम सॉल्व करेंगे उसमें वैल्यू रखने के बाद सबकी वैल्यू हम अगर शिफ्ट कर देंगे तो कुछ इस तरह से हमारी जो वैल्यू है वो हमें मिल जाएगी। और ये सब जो मान है वो किसके रखेंगे हम बताओ, बी वन के रखेंगे ना, बी वन बी एन। देखो भाई बहुत सारे स्टूडेंट कह रहे होंगे सर ये बी वन बी टू कैसे आएंगे। देखो बी एन जो लिखा है मान कितना आया, minus one by minus two by n, कितना आया, माइनस टू बाई एन आया। अब यहाँ पे देखो हमें बी वन की अगर वैल्यू निकालनी है तो एन इक्वल वन रख दो तो माइनस टू अपॉन एन, तो ये बी वन की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस टू आ गई ना, ठीक है, माइनस टू आ गई ना।
इसी तरह से अगर बी टू हम फाइंड करेंगे तो बी टू फाइंड करेंगे तो क्या होगा, एन की जगह पे टू हो जाएगा, तो माइनस टू बाई थ्री, है ना, माइनस टू बाई थ्री। तो इस तरह से सारे जो वैल्यूज़ हैं वो आपकी फाइंड हो जाएंगी। और ये सब निकलने के बाद आप क्या करेंगे सर, आप क्या करेंगे भाई, इसमें क्या करेंगे, शिफ्ट कर देंगे। बहुत बढ़िया, इसमें जैसे ही शिफ्ट करते हैं तो लास्ट में जो आपकी इक्वेशन बनेगी वो ये बन जाएगी, लास्ट में आपकी इक्वेशन ये बन जाएगी। उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे, है ना, उम्मीद करता हूँ कि आप चीज़ों को अच्छे से समझ गए होंगे। अगर समझ गए हैं ना, अगर समझ गए हैं तो एक बार जल्दी से, एक बार जल्दी से लाइक कर दो, है ना, जल्दी से लाइक कर दो। चलो बात करते हैं अब जो नेक्स्ट आपका जो पॉइंट है, जो ऑड और इवन वाला सिस्टम चलता है भाई वो क्या है समझो। सबसे पहले देखो तीन टाइप के जो टर्म हैं वो बेसिकली होते हैं, एक तो इवन होते हैं, एक ऑड होते हैं। इवन मीन्स सम हो गया, ऑड मीन्स विषम हो गया, और तीसरे वो टाइप के टर्म होते हैं जो ना सम होते हैं ना ही विषम होते हैं, ठीक है। अब देखो अगर जो आपकी Fourier series में जो टर्म्स हैं वो कैसे हैं, the series of the even function, है ना, कैसी है भाई, इवन फंक्शन के साथ अगर सीरीज आपकी कनेक्ट है तो will contain only cosine term. देखो मैंने आप ही आपको क्या बताई थी, एक Fourier series बताई थी जिसमें एफ एक्स इक्वल जो वैल्यू थी ए नॉट बाई टू, है ना, प्लस यहाँ पे ए वन कॉस, है ना, कॉस कॉस एक्स था, plus A two cos two x था, इस तरह से थे कि नहीं थे। और यहाँ पे देख रहे थे हम बी वन, है ना, B N cos, B N sine n x थे, यानी कि बी के साथ साइन वाला फंक्शन था। तो यहाँ पे अगर हम देखें, अगर इवन है, क्या फंक्शन इवन है, तो केवल कॉस वाला आएगा, साइन एन वाले नहीं आएंगे, ठीक है, साइन वाले नहीं आएंगे, केवल कॉस वाला आएगा, ठीक है। आप बताओ कैसे, देखो यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे हम फोकस करते हैं, expansion of an even function के लिए अगर हम ए नॉट फाइंड करते हैं तो ए नॉट आपका ये आता है, क्या आता है, ये आता है आपका ए नॉट. और अगर हम बात करें ए एन की तो ए एन आपका ये आएगा, ठीक है, ए एन आपका ये आएगा। लिख लो जल्दी से कॉपी में, है ना, लिख लो। बी एन की अगर मैं बात करूँ तो बी एन आपका ये आएगा, और बी एन क्या आएगा ये, तो बी एन आएगा सर जीरो, कितना आएगा, बी एन जीरो आएगा। यानी कि जितने भी साइन वाले टर्म हैं, जितने भी साइन वाले फंक्शंस हैं, वो सारे क्या हो जाएंगे, तो आप कहेंगे सर जीरो हो जाएंगे। फिर रहेगा कौन, तो रहेगा केवल कॉस, केवल कॉस वाले फंक्शन रहेंगे, है ना। क्वेश्चन लगा के दिखाएंगे आपको समझ आएगा, बिल्कुल आएगा, ठीक है। अब ऑड वाला फंक्शन देख लो भाई, है ना। ऑड वाला फंक्शन देखने से पहले जरा एक लाइन पढ़ो, जल्दी से एक लाइन पढ़ो, नीचे नीचे लाइन लिखी है ये वाली, the series of the odd function will contain only sine term. अगर जो आपका फंक्शन है वो कैसा है, ऑड है, कैसा है भाई, ऑड है, यानी कि विषम है, तो फिर केवल साइन टर्म आएगा। क्या आएगा, तो आप कहेंगे सर केवल साइन टर्म आएगा, यानी कि जो आपका कॉस टर्म है, है ना, जो आपका कॉस टर्म है वो यहाँ पे यूज नहीं होगा। इतनी बात को आप याद रखेंगे।
चलिए थोड़ा सा हम फंक्शन यहाँ पे देख लेते हैं। ए नॉट की जो वैल्यू है वो जीरो आएगी, है ना। ए एन की जो वैल्यू बात करूंगा तो वो जीरो आएगी, और बी एन की बात करूंगा तो बी एन की जो डायरेक्ट वैल्यू है वो आपके सामने कुछ इस तरह से दिख जाएगी। यानी कि आप समझ गए होंगे A naught A N zero, यानी कि पूरा कॉस वाला जो फंक्शन है वो सब कुछ जीरो हो जाएगा आपका, है ना, कॉस वाला नहीं आएगा, केवल साइन सीरीज यहाँ पे लगेगी, कॉस सीरीज नहीं लगेगी। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। अब एक लाइन और पढ़ो नीचे से, ये सारे पॉइंट्स थे, है ना, एक ये वाला पॉइंट समझो। The function shown in neither odd और nor even, so it contain both sine and cos sine terms. यानी कि अगर आपका जो फंक्शन है वो कैसा है भाई, आपका ऑड है या फिर सॉरी ऑड और इवन दोनों में से कुछ भी नहीं है, या फिर दोनों ही है, तो फिर क्या है भाई, साइन और कॉस दोनों ही आएंगे। क्या है, साइन और कॉस दोनों ही आएंगे, इतनी बात आप याद रखेंगे। चलो अब हम क्वेश्चन यहाँ पे फाइंड कर लेते हैं, जिससे हमारी चीज़ें जो है वो बिल्कुल क्लियर हो जाए, एकदम क्लियर हो जाए। देखिए भाई एग्जाम्पल है, find the Fourier series to represent the function of f x given by, क्या गिवन है, एफ एक्स इक्वल ये दिया है माइनस के, और यहाँ पे के लिखा है फोर, माइनस के जो है माइनस पाई एक्स से जो टर्म है, एक्स जो टर्म है वो क्या है भाई, माइनस पाई से बड़ा है, है ना, और जीरो से छोटा है, किसके लिए, फोर माइनस के, ठीक है, फोर माइनस के, ये चीज़ आप यहाँ पे देख रहे हैं, है ना। अब बात करेंगे अगर सेकंड के फंक्शन की, तो जो एक्स फंक्शन है, है ना, ये जो एक्स फंक्शन की मैं बात कर रहा हूँ, ये जो एक्स फंक्शन है वो क्या है भाई, तो आप कहेंगे सर के के लिए जो एक्स फंक्शन है वो जीरो से छोटा है, जीरो से बड़ा है, और पाई से क्या है भाई, पाई से छोटा है, है ना। एक्स जो है वो जीरो से क्या है, बड़ा है, है ना, और पाई से क्या है, तो पाई से आप कहेंगे सर छोटा हो जाएगा, ठीक है, पाई से क्या हो जाएगा, छोटा हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये बात समझ गए होंगे, ठीक है। देखो हेंस सो that आपको ये वाली जो चीज़ है वो आपको प्रूफ कर, प्रूफ करनी है कि इक्वल पाई बाई फोर आएगा। अब जल्दी से एक बात समझ लो, बहुत बढ़िया, अच्छे से, बेहतरीन तरीके से। देखो क्वेश्चन आपके सामने लिख दिया गया है, है ना, क्वेश्चन आपके सामने लिख दिया गया है, और ए नॉट जो है हम यहाँ से फाइंड करेंगे। सबसे पहले ए नॉट फाइंड करेंगे। अभी आप कह रहे होंगे सर ऑड इवन क्यों नहीं बताया, अभी बता रहे, एक मिनट सुन लो। जब हम ए नॉट हम फाइंड करेंगे, यहाँ पे रखेंगे, तो ये जो माइनस के है, है ना, तो यहाँ पे माइनस के लिखा है, और माइनस पाई टू जीरो, है ना, माइनस पाई टू जीरो, ये देखो भाई माइनस पाई टू जीरो, तो ये हमने माइनस के के लिए लिख लिया, और zero to pi, zero to क्या जा रही है भाई, पाई जा रही है, है ना, तो के डी एक्स के लिए, है ना, के के लिए था, ये लिख लिया। इसको जब हमने सॉल्व किया, कैसे किया, अगर हम डिफ्रेंशिएशन करें एक्स के रिस्पेक्ट में तो एक्स आएगा, है ना, इसमें अगर करें तो इसमें भी एक्स आएगा, और यहाँ पे लिमिट क्या रखेंगे, जीरो टू माइनस पाई, तो ये रखिए जीरो टू माइनस पाई, और इसमें जीरो टू पाई रखेंगे तो ये रखती है। अब इसको अगर हम सॉल्व करें, इसको भाई, इसको अगर हम सॉल्व करें तो कुछ ये आएगा, और लास्ट में क्या आएगा भाई, जीरो आएगा। अच्छा देखो अगर ए नॉट जीरो आ गया, क्या भाई, ए नॉट जो है वो अगर जीरो आ गया, ए नॉट अगर जीरो आ गया तो हमने क्या बताया था आपको, ए नॉट जैसे ही जीरो आता है तो हमारा ए एन ऑटोमेटिकली जीरो आता है। अगर ए एन हमारा जीरो आ गया, इसको निकालने की जरूरत ही नहीं है, आप अगर समझदार थे तो आप ऐसे जीरो लिख देते, है ना। ये अगर जीरो आ गया तो इसका मतलब ये हो गया कि हमारी जो कॉस सीरीज है वो अब भैया काम नहीं करने वाली। और कॉस सीरीज कब काम नहीं करती थी, जल्दी बताओ, है ना, कॉस सीरीज कब काम नहीं करती थी, मैंने आपको बताया भी था। देखो ऊपर, केवल साइन सीरीज काम करती थी कब, जब फंक्शन हमारा ऑड होता था। फंक्शन ऑड होता है तो केवल साइन सीरीज काम करती है, केवल साइन टर्म्स जो है वो काम करते हैं। अब यहाँ पे हम बात करेंगे साइन टर्म्स की। देखिए यहाँ पे अब हम बी एन फाइंड करेंगे सबसे पहले। अब बी एन से देखेंगे पहले बी एन आ रहा है कि नहीं आ रहा है। बी एन की हमने जो वैल्यू आपको बताई थी वो लिखेंगे। इसके बाद सेम जो वैल्यू है, देखो माइनस पाई टू पाई पूरा जा रहा था ना यहाँ से यहाँ तक, तो इस वजह से लिखा है। और सेम उसी तरीके से एफ एक्स लिख लेंगे, साइन एन एक्स साथ में लिखेंगे, है ना, सारी चीज़ें लिखेंगे। उसके बाद जो है वो इंटीग्रेशन हम करेंगे, लिमिट वही रहेगी जो माइनस पाई टू जीरो थी, है ना, और जीरो टू पाई थी। ठीक बात, सारी लिमिट वगैरह हम सेटअप करेंगे, सॉल्व करेंगे तो कुछ इस तरह से ये टर्म आ जाएगा। ठीक है, ये जब जैसे टर्म आएगा तो फिर हम इसको पूरा टोटली अगर हल करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा। कब, जब अगर एन इवन है तो वी एन इक्वल जीरो आएगा, एन अगर ऑड है तो हमारा ये वाला फंक्शन आएगा। ठीक है, ये वाला फंक्शन आएगा। और जैसे ही, सही बात है, मैंने बताया भी था कि अगर इवन है तो साइन वाला तो जीरो रहता ही, वी एन जीरो रहेगा। ठीक है, तो ये बात आप समझ गए। अब इस तरह से अगर ये बात समझ गए आप तो यहाँ पे केवल साइन सीरीज कंसीडर होगी। क्या होगी, केवल साइन सीरीज कंसीडर होगी। यहाँ इस पर नहीं जाओ, है ना, आप सोच रहे होंगे ये क्या है, इस पर नहीं जाना है। केवल साइन सीरीज जो है हमारे यहाँ पे कंसीडर होगी। तो हम साइन सीरीज को यहाँ पे लिख लेते हैं। जैसे हमने साइन सीरीज को यहाँ पे लिख लिया है, उसके बाद आप क्या करेंगे, जो वैल्यूज़ वगैरह हैं यहाँ पे पुट करना स्टार्ट करेंगे। देखो भाई ये रखी है, आप कह रहे होंगे सर ये वाली वैल्यूज़ कहाँ से आई, देखो भाई साइन एक्स लिखा है तो साइन एक्स यहाँ लिखा है। अब बी वन, बी वन की वैल्यू रखी है फोर के अपॉन पाई। अब कह रहे होंगे सर कैसे आई, देखो फोर के अपॉन पाई कैसे आएगी, देखो यहाँ पे B N equal four K upon N pi दिख रहा है आपको, है ना, एन इक्वल वन रखो जल्दी, तो बी वन बराबर फोर के, फोर के अपॉन एन की जगह वन रखेंगे तो यहाँ पाई आ जाएगा। ठीक है, तो फोर के अपॉन पाई आ गई कि नहीं। अब यहाँ पे अगर एन बी टू के मान निकालना है तो यहाँ पे टू रख दो, ये रखा भाई टू, तो फोर के अपॉन और एन की जगह पे जो वन लिखा था उसको टू लिख दो, है ना, तो ये कट हो जाएगा तो टू, यानी कि आएगा टू के अपॉन पाई। तो इस तरह से ये निकलते आएंगे, तीन के निकाल लिए तो तीन रख देना, यहाँ तीन रख देना, है ना, तो चार बटे तीन के पाई इस तरह से आ जाएंगे। तो बाकी जितने भी हैं उन टर्म्स को हम कुछ इस तरह से यहाँ पे लिख लेंगे। लिखने के बाद फोर के अपॉन पाई सब में कॉमन है, इस वजह से ये लिख लिया और लास्ट में ये आ गया। अब वो कह रहा था लास्ट में कि putting x equal pi by two जो है हमें शिफ्ट करना है। जैसे शिफ्ट करते हैं हम, बाकी जो हमारी वैल्यू है वो आपके इस तरह से सामने आ जाएगी जब आप इसे सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आप चीज़ों को एक अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। अगर आपको नहीं समझ में आई ये चीज़ें तो आप हमें बताना, हम आपको एक बार फिर से समझाएंगे, या फिर आप दोबारा से वीडियो को देख लीजिएगा, आपका काम हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कि आपको चीज़ें समझ में बराबर आ रही होंगी। अब एक दो क्वेश्चन और आप समझ लो, है ना, ताकि आपका पूरा ही कंप्लीट हो जाए, आपको कोई दूसरी क्लास या दूसरा वीडियो ना देखना पड़े।
चलो भाई बात करें अगर BSc AIM with SHIVAM study platform की, तो बात करता है राष्ट्र हित में, देश हित में फ्री शिक्षा की, है ना। अभी तक ना आपसे एक पैसा लिया है ना कभी लेंगे, बस आपका एक सपोर्ट चाहिए, वो है आपका एक सब्सक्राइब। क्या है भाई, आपका एक सब्सक्राइब चाहिए और आपको क्या करना है, अपनी फैमिली बनाना है, इस वजह से आपका एक सब्सक्राइब चाहिए। बिल्कुल दे दो, है ना, बिल्कुल दे दो, टेंशन बिल्कुल फ्री होकर के, और बिल्कुल फ्री हो जाओ टेंशन। चलिए आपके जितने माइनर या फिर मेजर सब्जेक्ट हैं सारे पढ़ाते हैं, बीएससी के तो खासकर ही पढ़ाते हैं, और बीटेक इंजीनियरिंग के लिए भी पहल हम स्टार्ट कर रहे हैं। तो ये वीडियो है सबके लिए स्टार्ट, सबके लिए है, है ना, सबके लिए ज़रूरी है। आप देख लेना, आपके खासकर एग्जाम को ध्यान में रख करके ही प्रॉपर हम क्लास को डिज़ाइन करते हैं और इस क्लास को भी डिज़ाइन किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूँ तो आपके सामने रहेगा। देखो भाई, find the Fourier series expansion of the periodic function of period two pi f x equal x square minus pi, और एक्स ये माइनस पाई टू पाई सीधा जा रहा है। देख लो, hence find the sum of the series, और ये आपको फाइंड करना है, यहाँ से पाई स्क्वायर बाई ट्वेल्व आपको प्रूफ करना है, ठीक है। चलो देखो यहाँ पे ये क्वेश्चन जो है पूछा गया है आपका मगध यूनिवर्सिटी में ट्वेंटी ट्वेंटी में। देखो भाई f x equal to x square लिखा है, तो जल्दी से समझ जाओ कि एक्स की पावर कितनी है, तो आप कहेंगे सर टू है, है ना। एक्स की पावर कितनी है तो आप कहेंगे सर टू है। अगर टू पावर है सर, टू पावर है तो सर इवन हो जाएगा, है ना। कैसे हो जाएगा, इवन हो जाएगा, यानी कि सम हो जाएगा। और अगर सम हो गया ना तो मैंने आपको बताया था केवल कॉस रहेगा। क्या रहेगा, केवल कॉस रहेगा, यानी कि साइन जो टर्म है वो यूज नहीं करेंगे हम, ठीक है, केवल कॉस करेंगे। देखो भाई जल्दी से, तो हम बी एन फालतू में फंसेंगे ही नहीं, हम बी एन को हम फाइंड क्यों ही करें, है ना, बी एन तो साइन वाला टर्म है। देखो यहाँ पे दिमाग लगाने की जरूरत है। ए नॉट हम यहाँ पे निकालेंगे सीधा two pi upon zero to pi f x d x से हम ए नॉट फाइंड कर लेंगे। वैल्यू हम यहाँ पे शिफ्ट करेंगे, एफ एक्स की जगह एक्स स्क्वायर डी एक्स, तो हमें ये आ गई, है ना। ए एन हम फाइंड कर लेंगे यहाँ से, ए एन हम फाइंड करेंगे इस वाले फॉर्मूले से, हमने आपको बताया था एफ एक्स की जगह पे एक्स स्क्वायर रखेंगे, बाकी कॉस एन एक्स को साथ में रखेंगे, दोनों को फर्स्ट सेकंड से हम इंटीग्रेशन करेंगे, एक्स स्क्वायर को फर्स्ट और कॉस एन एक्स को सेकंड माना है हमने, है ना। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको पता होगी, है ना, ये पता होनी चाहिए, है ना। फर्स्ट सेकंड से अगर आपको नहीं आता है तो आप पता कर लो भाई, उसके बाद जब आप सॉल्व करेंगे तो कुछ बचा नहीं है, दम नहीं बची सवाल में, है ना, ये आ जाएगा, ठीक है। ये जो है आपका टर्म सॉल्व होकर के आ जाएगा। और यहाँ से, ठीक है, ये जो वैल्यू है आपकी ए एन की आ गई, कितनी आ गई, देखो भाई ए एन की जो वैल्यू है वो आई है आपकी फोर माइनस वन की पावर एन, है ना, माइनस वन की power n upon n square, ठीक है। यहाँ से आप वैल्यू निकाल सकते हैं। अब n equal to one two three four, अब ऐसी आप चाहे जो भी वैल्यू आप चाहें तो रख लें, आप एन की जगह पे रख लो वन, एन ए वन रख लिया तो फोर ब्रैकेट में आएगा माइनस वन की power one upon n square की जगह पे कितना है, वन है, तो यहाँ पे माइनस फोर आ जाएगा, है ना, इस तरह से। और सेम अगर बात करें तो टू निकालना है तो एन की जगह पे फिर भाई इसकी जगह पे टू रख लो, देख लो यहाँ टू रखेंगे तो फिर यहाँ ऊपर भी टू रखेंगे, यहाँ पे टू रखेंगे तो ये प्लस में चली जाएगी, तो यानी कि फोर आ जाएगा। तो आप एक चीज़ फोकस करेंगे यहाँ पे, कि अगर हम जो वैल्यू एन की जो वैल्यू है वो हम कैसे पुट करते हैं, अगर एन की वैल्यू इवन पुट करते हैं, क्या पुट करते हैं, इवन, है ना। इवन अगर हम वैल्यू पुट करते हैं तो हमारा जो टर्म है वो कैसा आएगा, तो आप कहेंगे सर प्लस में आएगा। और अगर हम एन की वैल्यू ऑड पुट करते हैं तो हमारा टर्म जो है वो माइनस में आएगा। इतनी बात आपको पता होनी चाहिए। और ठीक इसी तरीके से हमने चीज़ों को यहाँ पे शिफ्ट किया है, ये बनाया है। आप जब इसमें पूरे में रखेंगे मान तो आपका कुछ इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। आप मान के रख रख के देख लेना, एफ एक्स के इक्वल एक्स स्क्वायर था वैसे ही लिख दिया। अब putting x equal to zero अगर हम शिफ्ट करें तो ये चीज़ जो है वो हमारी आ जाएगी और लास्ट में ये प्रूव हो जाएगा, है ना। लास्ट में ये चीज़ प्रूव हो जाएगी। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बेहतरीन, ठीक है। चलिए अब बात करेंगे नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की। आपके सामने है भाई, देखो, obtain a Fourier expression for f x equal to x cube for minus pi, और ये गया है आपका पाई तक, है ना। यहाँ पे अब अगर देखें तो एक्स क्यू लिखा है, तो एक्स क्यू जो टर्म है वो कैसा है, तो आप कहेंगे सर ये तो ऑड टर्म है। अगर ऑड टर्म है तो भाई साहब कॉस नहीं निकालेंगे, फिर निकालेंगे क्या, तो आप कहेंगे सर साइन निकालेंगे। क्या निकालेंगे भाई, साइन निकालेंगे। देखो जल्दी से साइन यहाँ पे फाइंड कर लो। साइन में क्या बी एन फाइंड करते हैं कि नहीं, साइन में क्या फाइंड करते हैं, बी एन करते हैं ना। तो जल्दी से बी एन हमने फाइंड किया, ये आ गया। और इसको जब हम फर्स्ट सेकंड से हम सॉल्व करते हैं तो हमारे को इस तरह से ये वाला फंक्शन लास्ट में बच जाएगा। और ये जब वो फंक्शन हमारा बचेगा तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, चीज़ों को रख लेंगे और लास्ट में हमारा ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप रख के देख लेना, आपको ये क्वेश्चन आपको खुद सॉल्व करना है, ठीक है, खुद फंक्शन इसको सॉल्व करना है। अब हम आपको एक बात और बताएं, चलो आप करके देखना फिर हमें बताना। एक्स साइन एक्स जो है, एक्स और साइन एक्स ये दोनों ही जो है वो क्या है, एक टर्म इसका एक टर्म इसका, तो कितने हो गए टोटल, दो हो गए कि नहीं हो गए। अब दो हो गए तो ये कितने कैसा हो गया, तो आप कहेंगे सर इवन हो गया। ये क्या हो गया, इवन हो गया। अगर ये इवन हो गया तो हम क्या लगाएंगे इसमें, बताओ जल्दी से, कॉस लगाएंगे साइन, जल्दी से कमेंट में बताओ हमें, है ना। आप ही सॉल्व करना है इसको और सॉल्व करके इसका आंसर हमें कमेंट सेक्शन में लिखेंगे। देखो हम आपको और बताएं, बहुत सारी क्लासेस हमने दी हैं सब स्टूडेंट के लिए, बीटेक हो, है ना, गेट हो, बीएससी हो, सबके लिए है। लैग्रेंज लैग्रेंज जो मल्टीप्लाई मेथड है इसको भी आपको देखना है, है ना। Maximum minima, Laplace transfer, Laplace transformation, inverse Laplace transformation, सारी क्लासेस दी हैं। बाकी आपके जो माइनर हैं, मैं बात करूं अगर उसकी ह्यूमन वैल्यू environmental studies की, तो आप ज़रूर पढ़ लें, है ना। किसी की अगर बैक है इसमें फूड न्यूट्रिशन हाइजीन में तो वो भी देख लेना, है ना। इंडियन हिस्ट्री एंड कल्चर की अगर बात करें तो पूरी सब कुछ हमने सारी यूनिट को हमने यहाँ पे कंप्लीट किया था एक बेहतरीन अंदाज में, तो आप ज़रूर देखें। साथ ही बात करें मल्टीमीडिया अगर आपका है, टूर गाइड है आपका, है ना, एनसीसी है, तो सारी क्लासेस को हमने एक बहुत अच्छे तरीके से बनाया था आपके एग्जाम को ध्यान में रख करके। प्लेलिस्ट बिल्कुल बनी हुई है, आप प्लेलिस्ट एक बार ज़रूर विजिट करें। अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक जरूर कर दो यार, है ना, एक बार लाइक कर दो। आपके एक लाइक से ना बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। दोस्तों को एक बार शेयर आपको करना है क्लास को, क्योंकि वो भी आप परेशान हो रहे होंगे, परेशान आपको किसी को नहीं रखना है, क्योंकि हम सब क्या है, फैमिली हैं। और फैमिली क्या करेंगे, सबको साथ लेकर के चलेंगे। सब्सक्राइब करना बेहद जरूरी है, है ना। आप परिवार मेरा बन सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर दें। जल्दी से बताओ क्लास कैसी लगी, नेक्स्ट क्लास किस सब्जेक्ट की आप देखना पसंद करेंगे, किस यूनिवर्सिटी से आप हमारी ये क्लास देख रहे हैं, जल्दी से कमेंट सेक्शन में लिख दो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय, हर हर महादेव।